ahoi ashtami का व्रत कार्तिक पक्ष की अष्टमी को किया जाता है। यह व्रत महिलाओं द्वारा किया जाता है जिनकी संतान होती है। वह दिन भर व्रत रखकर शाम को अष्टकोष्ठक की होई बनाएं और उसमें गेरू रंग की पुतली बनाएं। उस पुतली के पास सेई तथा सेई के बच्चों का चित्र भी बनाएं या फिर ahoi ashtami का चित्र बाजार से मंगवा कर उसे दीवार पर लगा लें। ahoi ashtami का पूजन सूर्यास्त के बाद तारे निकलने पर किया जाता है। यह व्रत संतान की लंबी आयु और सुखमय जीवन की कामना से महिलाएं करती हैं। पूजा के लिए माताएं पहले से एक चांदी की अहोई बनवाएं जिसमें शाऊ कहते हैं। उसमें चांदी के दो दाने डलवाएं, जमीन को गोबर से लीप लें और कलश पर सातिया बनाएं और कलश की स्थापना करें। अहोई माता की पूजा रोली, चावल, दूध, भात से करें। तत्पश्चात एक पाटे पर जल से भरा लोटा रखकर ahoi ashtami की vrat katha सुनी जाती है। ahoi ashtami की vrat katha इस प्रकार से है। एक साहूकार था, उसके सात बेटे और सात बहुएं थी तथा एक बेटी थी। दिवाली से पहले कार्तिक बदी अष्टमी को सातों बहुएं अपनी इकलौती ननद के साथ जंगल में खदान से मिट्टी खोद रही थी। वहां पर शाऊ की मांद थी। मिट्टी को खोदते समय ननद के हाथ से शाऊ का बच्चा मर गया। शाऊ बोली कि अब मैं तेरी कोख बांध दूंगी। तब ननद अपनी सातों भाभियों से बोली कि तुम मेरे बदले कोई अपनी कोख बंधवा लो। सब भाभियों ने अपनी कोख बंधवाने से इनकार कर दिया, परंतु छोटी भाभी सोचने लगी, यदि मैं अपनी कोख नहीं बंधवाऊंगी तो सासू माँ नाराज होंगी। ऐसा विचार कर ननद के बदले छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। इसके बाद उसके जो लड़का होता सातवें दिन मर जाता। एक दिन उसने पंडित को बुलाकर पूछा, मेरी संतान सातवें दिन क्यों मर जाती है? पंडित ने कहा कि तुम सुरही गाय पूजा किया करो। सुरही गाय स्याऊ माता की भाईली है, वह तेरी कोख छोड़े तब तेरा बच्चा जिएगा। उसके बाद छोटी बहू प्रातःकाल उठकर चुपचाप सुरही गाय के नीचे की सफाई आदि कराती थी। तब सुरही गाय माता ने सोचा कि आजकल कौन मेरी इतनी सेवा कर रहा है, आज मैं देखूंगी। गौ माता सुबह उठकर क्या देखती है कि साहूकार के बेटे की बहू उसके नीचे की सफाई आदि कर रही है। गौ माता उसे बोली, बता तुझे क्या चाहिए? तब साहूकार की बहू बोली, शाहू माता तुम्हारी भाईली है और उसने मेरी कोख बांध रखी है, तो मेरी कोख खुलवा दो। गौ माता ने कहा, अच्छा। तब गौ माता साहूकार की बहू को सात समुंदर पार अपनी भाईली के पास लेकर चली। रास्ते में कड़ी धूप थी तो वे दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ गई। थोड़ी देर में एक सांप आया, उस पेड़ पर गरुड़ पंखनी का बच्चा बैठा था, उसको डसने लगा। साहूकार की बहू ने सांप को मार डाला और पेड़ के नीचे दबा दिया और बच्चे को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ पंखनी वहां आई और खून पड़ा देखकर उसने सोचा, साहूकार की बहू ने उसके बच्चे को मार डाला है। वह साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। तब साहूकार की बहू बोली कि मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, उसे तो सांप डसने आया था।
मैंने तो तेरे बच्चे की रक्षा। यह सुनकर गरुड़ पंखनी बोली, तूने मेरे बच्चे की रक्षा की है, बोल क्या मांगती है? साहूकार की बहू ने कहा, हम दोनों को अपनी पीठ पर बैठाकर शाहू माता के पास पहुंचा दो। गरुड़ पंखनी ने दोनों को अपनी पीठ पर बैठाया और शाहू माता के पास पहुंचा दिया। उन्हें देखकर शाहू माता बोली, बहन बहुत दिन में आई है। फिर बोली, मेरे सिर में बहुत जुएं पड़ गई है। तब सुरही गाय के कहने पर साहूकार की बहू ने शाहू माता की सारी जुएं निकाल दी। शाहू माता बहुत प्रसन्न हो गई और कहने लगी, तूने मेरे सिर में बहुत सलाई गिरी है, इसलिए तेरे सात बेटे और सात बहुएं होंगी। तब साहूकार की बहू ने कहा, मेरे तो एक भी बेटा नहीं है, सात बेटे कहाँ से होंगे? तब शाहू माता बोली, क्यों, क्या बात है? तब छोटी बहू ने कहा, मुझे वचन दो तब मैं तुम्हें बताऊंगी। शाहू माता बोली, तुझे वचन दिया, अगर अपने वचन से फिरूंगी तो धोबी के घाट की कंकरी बनूंगी। साहूकार की बहू बोली, मेरी कोख तो तुम्हारे पास बंद पड़ी है। यह सुनकर शाहू माता बोली, तूने तो मुझे ठग लिया, मैं तेरी कोख खोलती तो नहीं, पर अब खोलनी पड़ेगी। जा, तेरे घर सात बेटे सात बहुएं मिलेंगी, तू जाकर सात उजमन करियो, सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई करना। जब साहूकार की बहू अपने घर आई तो उसने देखा कि सात बेटे सात बहुएं हैं। वह बहुत खुश हुई। उसने सात अहोई बनाई, सात कढ़ाई करी। दिवाली के दिन जेठानी आपस में कहने लगी, जल्दी जल्दी पूजा कर लो, कहीं छोटी अपने बच्चों की याद कर रोने ना लगे। थोड़ी देर में उन्होंने अपने बच्चों से कहा, अपनी चाची के घर जाकर देख कर आओ, वह अभी तक रोई क्यों नहीं। बच्चों ने आकर अपनी माँ को बताया कि चाची तो कुछ मान रही है, खूब उजमन हो रहा है। जेठानी दौड़ी दौड़ी छोटी बहू के घर गई। तब छोटी बहू बोली, तुमने तो अपनी कोख बंधाई नहीं थी, तो मैंने अपनी कोख बंधवा ली थी। अब शाहू माता ने कृपा करके मेरी कोख खोल दी है। शाहू माता, जिस प्रकार आपने साहूकार की बहू की कोख खोली, उसी प्रकार हमारी कोख खोलना कहने वाले की, सुनने वाले की तथा सारे परिवार की कोख को खोलिए। विधि: अहोई के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान करें। अहोई माता की पूजा के लिए गैरू से दीवार पर होई माता का चित्र बनाएं। साथ ही शाहू माता और उनके सात पुत्रों का चित्र बनाएं। अहोई माता के सामने मूली, सिंगाड़े, चावल आदि रखते हैं। सुबह दिया जलाकर कहानी सुनी जाती है। कहानी कहते समय चावल हाथ में लिए जाते हैं और कहानी सुनने के बाद उन चावलों को दुपट्टे या फिर साड़ी में बांध लेते हैं। संध्या समय इन चित्रों की पूजा की जाती है। पके खाने में चौदह पूरी और आठ पुयों का भोग अहोई माता को लगाया जाता है। इस दिन बायना निकाला जाता है। शाम को लोटे का पानी और पल्लू में बंधे हुए चावलों के साथ तारों को अर्घ दिया जाता है। शाम को माता के सामने दिया जलाते हैं। पूजा का सारा सामान पंडित जी को दिया जाता है। अहोई माता से अपनी संतान की लंबी आयु और सुखमय जीवन के लिए प्रार्थना करें। धन्यवाद।